दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हिंदू धर्म के पूरे शरीर में एक ऐसे घाव की जो नासूर बन चुका है और जिसकी वजह से यह धर्म लगातार नष्ट होता जा रहा है, और वो है कि अपने धर्म को पुष्ट करने, उसकी रक्षा करने के लिए जितनी भी शक्तियां विश्व भर से कहीं से भी खड़ी होती हों, उन सबको इग्नोर किया जाना। हम लोग भी यहाँ से काफ़ी कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी हम हिंदू समाज में ही, अपने लोगों में ही, काफ़ी लोगों में इग्नोर्ड हैं और वो सोचते हैं कि ये रोज़ आकर के पता नहीं क्या बताना शुरू कर देते हैं। इसी तरीके की एक किताब आई थी संयुक्त राज्य अमेरिका में, और उसके जो राइटर थे वो थे स्टीफन नैप, और उन्होंने जो किताब लिखी थी उसका नाम था भारत के खिलाफ अपराधों और प्राचीन वैदिक परंपरा की रक्षा की आवश्यकता। दोस्तों, ये जो पुस्तक थी वो प्रकाशित हुई, बहुत सारे देशों में बहुत ज़्यादा चर्चित हुई। हालांकि ये किताब लिखी गई भारत के विषय में थी, भारत की वैदिक परंपरा के विषय में थी, विदेशों में बहुत ज़्यादा चर्चा में आई, लेकिन भारत में पूरी तरीके से उपेक्षित रही। इस किताब का नाम भी आज आप पहली बार सुन रहे होंगे। इस किताब का विषय था कि भारत में हिंदुओं के मंदिरों की संपत्ति, उनका जो चढ़ावा है और उनकी जो व्यवस्था है, उन सब की बंदरबांट किस तरीके से हो रही है और इसके साथ ही साथ हिंदू धर्म को कितना आघात पहुंचाया जा रहा है। इस किताब में बहुत सारे ऐसे आंकड़े थे जो आप लोगों की आंख और नाक और कान सब कुछ खोल देते, लेकिन मैंने स्टार्टिंग में बताया कि हिंदू धर्म को जो नासूर बन करके समाप्त कर रहा है वो है इनकी खुद की इग्नोरेंस, और वो अपने धर्म के प्रति जो भी कोई जागरूक करने के लिए आता है सबसे पहले गाली उसी को देते हैं, और कोई अच्छी बात बता भी दे तो उसको खुद सुन के रह जाएंगे, अगले को नहीं बताते हैं, अगले तक वो बात नहीं पहुंचाते हैं, अगले तक शेयर भी नहीं करते हैं। खैर, अगर जिससे पहले कि हम इस बुक के ऊपर बात करें उससे पहले मैं आपसे कुछ काल्पनिक प्रश्न पूछ लेता हूं। फर्ज करो, थोड़ा सा सोच लीजिए कि क्या हाजियों से मिलने वाली जो राशि है उसको सऊदी अरब सरकार गैर मुस्लिमों के लिए इस्तेमाल कर सकती है क्या? प्रयोग करना तो दूर, वो क्या ऐसा करने की सोच भी सकती है? केवल एक पल के लिए आप सबको ये कल्पना करनी है कि आज तक वहाबियत के प्रचार प्रसार में लगे हुए कठमुल्लावाद को पोषण दे रहे हैं, परिणामतः इस्लामिक आतंकवाद की जड़ों को बहुत सारा खाद पानी देते आ रहे, सऊदी अरब के राजतंत्र का एकदम से हृदय परिवर्तन हो जाता है और विश्व बंधुत्व में वो विश्वास करने लग जाते हैं। सऊदी अरब की विश्व में वहाबियत के प्रचार प्रसार के लिए खरबों डॉलर फेंकने वाली मवाली सरकार हज के बाद लौटते हुए भारतीय हाजियों के साथ में भारत के मंदिरों के लिए 100 करोड़ रुपया भी साथ ही साथ भिजवा देती है। भाई अपने देश जाना, मंदिरों के लिए हम इधर से 100 करोड़ रुपया दे रहे हैं और ये वो 100 करोड़ रुपया है जो कि हमने आप ही सब हाजियों से कमाया है। इस पे बिल्कुल भी आपको हंसना नहीं है, क्योंकि ये बेहद ही गंभीर प्रश्न है। इस पर थोड़ा विचार कीजिए, क्या कभी ऐसा हो सकता है उधर से सफेद कपड़ों में हाजी लोग आए हज करने के बाद में और 100 करोड़ रुपए की एक बड़ी खेप लाएं और आप लोगों को दें, इधर गुरुकुल खोल दीजिए, राम मंदिर बना लीजिए, हो सकता है क्या? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर पहुंचते हैं। क्या वेटिकन आने वाले श्रद्धालुओं से जो प्राप्त राशि है वो गैर ईसाइयों की व्यवस्था के लिए खर्च की जा सकती है? जस्ट इमेजिन, कल्पना कीजिए कि पोप भारत आते हैं, दिल्ली के हवाई अड्डे पर विमान से उतरते हैं, भारत की भूमि को दंडवत प्रणाम करते हैं, चूमते हैं, उठा करके माथे पर लगा लेते हैं, उठने के साथ में घोषणा कर देते हैं कि विश्व में हिंदू धर्म के विकास के लिए मैं 100 करोड़ रुपया विभिन्न प्रदेशों के विभिन्न बहुत सारे जितने भी देवस्थान हैं थोड़ा थोड़ा सबको मैं देता हूं, या कोई 100 करोड़ रुपए में एक बड़ी सी संस्था मैं अपने आप से बनवा देता हूं। तय है कि आप लोग इनको चुटकुला समझेंगे और हंसेंगे, क्योंकि रियलिटी आप सब लोग जानते हैं और आपका उत्तर जो होगा वो निश्चित रूप से होगा नहीं, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। प्रत्येक धर्म स्थलों पर आने वाले धन का उपयोग उस धर्म के ही हित में किया जाता है, उसी मजहब के लिए किया जाता है, उसी कल्ट के लिए किया जाता है। तो इसी तरह स्वाभाविक होना चाहिए था कि मंदिरों में आने वाले श्रद्धालुओं के चढ़ावे और मंदिरों की व्यवस्था, उसकी मरम्मत, मंदिरों के आसपास का बुनियादी ढांचा, उसके आसपास की साफ सफाई, सुविधाओं के लिए, उसके प्रशासन के लिए, या जो अन्य जो कम ज्ञात मंदिर हैं उनके रखरखाव के लिए, उनके पुनरुद्धार के लिए, वहाँ पर जहाँ पर पुजारी नहीं है वहाँ पर पुजारी रखने के लिए, जिन मंदिरों में गुरुकुल नहीं है वहाँ पर गुरुकुल खोलने के लिए, जहाँ पर यज्ञ आदि नहीं होता है प्रतिदिन का, क्योंकि वैदिक विधान है, मंदिर है तो वहाँ पर प्रतिदिन का यज्ञ हवन होना चाहिए, तो जहाँ नहीं होता है वहाँ तलक व्यवस्था पहुँचाना, उनके परिवारों की देखरेख करना जो वहाँ पर सफाई करते हैं या जो पुजारी होते हैं, श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए इतने सारे काम किए जाने बाकी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, टेक्नोलॉजी है जो मंदिरों तक पहुंचनी चाहिए थी, वो सारे के सारे होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए, और वो उसी पैसे से होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए जो मंदिरों से कलेक्ट होता है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रश्न नाग की तरह फन निकाले हुए खड़ा है, क्या मंदिरों का धन, मंदिर की व्यवस्था, उससे जुड़े लोगों के भरण पोषण, आने वाले श्रद्धालुओं की व्यवस्था से इतर कामों के लिए प्रयोग किया जा सकता है? बताइए आप।
चलिए अब किताब की तरफ पहुंचते हैं और उसके कुछ तथ्यों के ऊपर दृष्टिपात करते हैं जो कि अमेरिका में छपी है हिंदुस्तान के बारे में, और हिंदुस्तान में इस किताब के बारे में सब लोगों को कुछ भी नहीं पता है। तो कम से कम इस वीडियो को तो आप देख ही सकते हैं और इस वीडियो को लोगों तक भेज सकते हैं, शेयर तो कर ही सकते हैं। आंध्र प्रदेश सरकार ने मंदिर अधिकारिता अधिनियम के तहत तिरालीस हजार मंदिरों को अपने नियंत्रण में ले लिया है, ले रखा है ऑलरेडी बहुत टाइम से है। और इन मंदिरों में आए हुए चढ़ावे के राजस्व का अट्ठारह प्रतिशत, केवल अट्ठारह प्रतिशत मंदिर के प्रयोजनों के लिए उनको वापस लौटा दिया जाता है। तिरुमला तिरुपति मंदिर इकतीस सौ करोड़ रुपए हर साल राज्य सरकार को देता है और उसका केवल पंद्रह परसेंट मंदिर से जुड़े हुए कार्यों में प्रयोग होता है। अब आप खुद सोचो कि पचासी परसेंट राज्य के कोष में जो पैसा डाल दिया जाता है उसका प्रयोग क्या करते हैं लोग? उसका प्रयोग जो वहाँ की सरकार है वो अपनी इच्छा से, स्वेच्छा से करती है और ये हर जगह होता है। आंध्र प्रदेश का इसलिए लिया गया है क्योंकि वहाँ का कलेक्शन बहुत ज़्यादा है और वहाँ से आप देखिए और प्रत्येक मंदिर पर इसको खुद ब खुद ढालते चले आइए। अपनी इच्छा से उसका जो धन का प्रयोग है वो करती है। अब आप बताइए, क्या यह भगवान के धन का गबन नहीं है? लोग तो अपनी तरफ से भगवान के सेवार्पण के लिए कि वहां पर व्यवस्थाएं बन सके उसी के लिए देते हैं। भगवान को तो कोई कमी नहीं है पैसे की, क्योंकि आपके जो पॉकेट में वो भी भगवान का ही दिया हुआ है। इस धन को आप और हम सभी लोग मंदिर में चढ़ाते हैं और इसका उपयोग प्रदेश सरकार हिंदू धर्म से जुड़े कार्यों की जगह अपने मनमाने तरीके से करती है। उड़ीसा में राज्य सरकार जगन्नाथ मंदिर की बंदोबस्ती की भूमि के ऊपर सात हजार एकड़ जमीन को बेचने का इरादा बना चुकी है। केरल की कम्युनिस्ट और कांग्रेसी सरकारें गुरुवायूर मंदिर से प्राप्त धन अन्य संबंधित पैंतालीस हिंदू मंदिरों के आवश्यक सुधारों को नकार करके सरकारी परियोजनाओं के लिए इस पैसे को भेज देती है। अयप्पा मंदिर से संबंधित भूमि घोटाला पकड़ा जा चुका है। सबरीमाला के पास में मंदिर की हजारों एकड़ भूमि पर कब्जा करने का जो प्रोपेगेंडा है वो चर्च के द्वारा चलाया जा रहा है। चर्च वहां पर स्थापित करने के लिए सारी के सारे जमीन हड़ने के लिए, हड़पने के लिए प्रोपेगेंडा चल रहा है। केरल की राज्य सरकार त्रावणकोर कोचीन के स्वायत्त देवस्थानम बोर्ड को भंग करके अठारह सौ हिंदू मंदिरों को अधिकार पर लेने के लिए एक अध्यादेश पारित करने के लिए तैयार हो चुकी है। कर्नाटक, कर्नाटक भी इसी स्थिति में है। यहाँ पर देवस्थान विभाग ने उन्यासी, उन्यासी करोड़ रुपए एकत्र किए थे और उसने उस उन्यासी करोड़ रुपए में से दो लाख मंदिरों को उनके रख रखाव के लिए सात करोड़ रुपए आवंटित किए थे। मदरसों और हज सब्सिडी के लिए 59 करोड़ रुपए दिए और लगभग 13 करोड़ रुपए चर्चों को चला गया। कर्नाटक में दो लाख मंदिरों में से 25 परसेंट या लगभग मान के चलिए कि पचास हजार मंदिरों को संसाधनों की कमी के कारण बंद किया जा चुका है। क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि महमूद गजनी तो सन 1030 ईस्वी में ही मारा जा चुका था, लेकिन उसकी आत्मा अभी भी हजारों टुकड़ों में बंट करके भारत के मंदिरों को लगातार लूटने में लगी हुई है और हिंदू सोया हुआ है, वो अपने बारे में जानना भी नहीं चाहता है। अब यहाँ पर यह प्रश्न उठना समीचीन है कि आखिर मंदिर किसने बनाए हैं? हिंदू समाज के अतिरिक्त क्या इनमें मुस्लिम ईसाई समाज का कोई योगदान है? बरेली की चुन्ना मियाँ के मंदिर को अगर हम छोड़ दें, संपूर्ण भारत में किसी को केवल दस और मंदिर ऐसे कोई ध्यान में है क्या कि जो गैर हिंदू समाज का जिसमें योगदान रहा हो? मुस्लिम और ईसाई समाज कोई हिंदू समाज की तरह थोड़ा ही ना है कि जिसने अठारह सत्तावन के बाद में अंग्रेजी फौजों के घोड़े बांधने के अस्तबल में बदली जा चुकी दिल्ली की जामा मस्जिद अंग्रेजों से खुद खरीद करके मुसलमानों को सौंप दी थी। कभी भी इस इतिहास के बारे में बात नहीं होती है दोस्तों। जामा मस्जिद पूरी तरीके से एक तरीके से घुड़साल में बदल चुकी थी। हिंदुओं ने अपना पैसा देकर के अंग्रेजों से खरीदी और उसको वापस मुसलमानों को सौंपा था। लेकिन इस इतिहास के बारे में कोई मुसलमान बात नहीं करेगा। यहाँ पर बात ध्यान देने की योग्य है कि उपयुक्त होगी। यहाँ पर यह बात ध्यान लाने के योग्य है कि दक्षिण के बड़े मंदिरों के कोष सामान्यतः संबंधित राज्यों के राजकोष हैं। एक उदाहरण से इस बात को मैं अच्छे तरीके से समझा सकता हूं कि कुछ साल पहले पद्मनाभ मंदिर बहुत चर्चा में आया था। मंदिर में लाखों करोड़ का सोना, कीमती हीरे जवाहरात बहुत सारे निकले थे और वो बहुत चर्चा हुई थी। टीवी पर बाकायदा बहुत सारी बहसें भी हुई थी कि मंदिर का धन समाज के काम में लिया जाना चाहिए। यहाँ इस बात को सिरे से गोल कर दिया गया था कि वो धन हिंदू समाज का है, भारत के निवासी हिंदुओं के अतिरिक्त अन्य धर्मावलंबियों का वो बिल्कुल भी नहीं है। इस बात को पूरी तरीके से इग्नोर करके सारी बहसें हुई थी। उसका कोई संबंध मुसलमान, ईसाई, पारसी, यहूदी समाज से नहीं था। वैसे वो मंदिर प्राचीन त्रावणकोर राज्य, जो वर्तमान में अभी केरल राज्य के अधिपति का है, उनका मंदिर है। मंदिर में विराजे हुए हिंदुओं के भगवान विष्णु महाराज अधिराज हैं और उनकी व्यवस्था करने वाले त्रावणकोर के महाराजा उनके दीवान हैं। उस धन पर क्रमशः महाराजा धीराज भगवान विष्णु, त्रावणकोर राज परिवार और उनकी स्वीकृति से हिंदू समाज का ही उसके ऊपर अधिकार है, अन्य किसी का नहीं बनता अधिकार। केवल हिंदू समाज के उस धन पर अब वामपंथी कांग्रेसी गिद्ध जीभ लपलपा रहे हैं और सबकी नज़र इस पर है कि उसको अगर हम निकाल लें तो हमारे देश की जीडीपी दूर हो जाएगी, गरीबी दूर हो जाएगी, फलाना दूर हो जाएगा, ढिमकाना दूर हो जाएगा। भैया सारे लोगों को पकड़ो, हज जाना छोड़ो, उनका सबका पैसा एक कलेक्ट कर लो, फिर देखो तुम्हारी जीडीपी आठ नौ से ऊपर हो जाएगी। इसके ऊपर कभी किसी ने विचार किया है? यहाँ दो अनुभव के बारे में बात करना बेहद जरूरी है दोस्तों। पहले वैष्णो देवी के दर्शन जाना होता है, कटरा से मंदिर तक भयानक गंदगी का बोलबाला था, घोड़ों की लीद, मनुष्य का जो मलमूत्र होता है वो सारा का सारा रास्ता जो था वो गंधारा होता था। उस टाइम पर लोग नाक पकड़ पकड़ कर चलते थे, हवा चलती थी तो कपड़ा दोहरा तीहरा भी करना पड़ जाता था। अब अगर आप वैष्णो देवी की यात्रा को ही देख लीजिए, जो पैसा कलेक्ट होता है उसी से ही वहां का सारा काम धाम होता है। और अब वहां पर जो सरकारें हैं वो मंदिर को किसी आस्था के रूप में नहीं देखती हैं, बल्कि उसको कि यहाँ से इनकम कैसे हो रही है, यहाँ पर लोग चढ़ावा कितना दे रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ पूरा का पूरा ध्यान वहाँ पर केंद्रित हो गया है। अब लोग जाते भी हैं वहाँ पर और बहुत सारे ऐसे जिहादी लोग भी बीच में घुस जाते हैं जो कि पैसा आप लोगों से ही कमाते हैं, उसी को जिहाद के लिए डोनेट करते हैं, और वही सारा का सारा जो पैसा है वो आप ही के सैनिकों और आप ही के लोगों के सीने में उतारने वाली गोलियों के रूप में तब्दील हो जाता है। और दूसरा केस वो कि जिस पर आज पूरा हिंदुस्तान बहुत बिफर रहा है, kartarpur corridor. Kartarpur corridor में अगर दोस्तों कोई भी व्यक्ति, यहाँ से हिंदू हो सिख हो कोई भी जाएगा तो वहाँ पर एंट्री फीस प्रति व्यक्ति बीस डॉलर है। अब सोच के देखिए कि जहाँ करोड़ों की तादाद में ऐसे श्रद्धालु हैं जो वहाँ पर जाना चाहते हैं, अगर मान के चलिए कि पंद्रह हज़ार श्रद्धालु, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह हज़ार श्रद्धालु भी रोज जाते हैं, तो अगर आप बीस डॉलर प्रति व्यक्ति के हिसाब से लगाएं तो तीस LakhDollar प्रतिदिन के हिसाब से बनते हैं। और पाकिस्तान का एक डॉलर जो यूएस डॉलर है वो 156 पाक रुपीस के बराबर है, यानी कि छियालीस करोड़ अस्सी लाख रुपए पर डे के, यानी कि सत्रह हज़ार बयासी करोड़ रुपए एक साल के। और वहाँ पर ये सिर्फ एंट्री फीस है। वहाँ पर जाएंगे तो कुछ खरीदेंगे भी, कुछ खाएंगे भी, कुछ पिएंगे भी, कुछ फोटोग्राफी भी करेंगे, कुछ तो होगा। यानी कि ये कॉरिडोर ना केवल एक आस्था का मार्ग बना करके खोल करके प्रतिवर्ष सत्रह हजार करोड़ रुपए, जो कि पाकिस्तान को ना केवल एक बहुत बड़े ऑक्सीजन सिलेंडर का काम करेगा, बल्कि दूसरी तरफ आपको पाकिस्तान की फितरत पता है कि वो आधे से ज़्यादा पैसा इसका आतंकवादी गतिविधियों में ही देगा और उससे जिससे कि हमारे सैनिकों को नुकसान हो सके, देश को नुकसान हो सके। दोस्तों, हिंदू समाज को ये बात समझनी पड़ेगी कि उनकी जेब से जाने वाला पैसा ही उनके धर्म को, उनकी आस्था को नष्ट कर रहा है, उनके आस्था के प्रतीकों को, केंद्रों को नष्ट कर रहा है, इवन उनकी सभ्यता, उनकी संस्कृति को नष्ट कर रहा है, इवन उनके सैनिकों को, उनके आने वाली नस्लों को, उनके आने वाली फसलों को भी नष्ट कर रहा है। जिन लोगों तक ये बात पहुंची हो वो इसको स्वयं भी समझें और लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें। टिकटॉक ये प्लीज़ इस चैनल से दूर हो जाएं, वो प्लीज़ मुझे बार-बार आकर के ज्ञान ना दें कि आप दो से चार मिनट के ही वीडियो बनाया करें। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरे संग बोली सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।